Hello everyone, I welcome you all in this video. तो इस वीडियो में हम दिसक्स करेंगे Device Bid Adjustment तो गूगल एड्स में ये फीचर होता है कि आप डिफेरेंट डिवाइसे पे डिफेरेंट बिडिंग सेट कर सकते हो अगर आपको लगता है कि आपका बिजनेस मोबिल से जादा है तो आप मोबिल पे अपने Bid जो हो increase कर सकते हो और अगर आपको लगता है कि desktop पे तो same way आप desktop पे जादा बिट करके और tablet और mobile पे उससे कम Bid सेट कर सकते हो बहुत से जो advertiser होते हैं वो डिफरेंट डिवाइस के लिए डिफरेंट केमपेइन सेट करते हैं जाद कि मैंने आप एक कुछ चीज़े पॉइंट भी कर रखी है जैसे desktop के लिए अगर आपका अलग campaign बनाए तो जिसमें नॉर्मली यूजर्स करते हैं mobile और tablet को opt-out कर देते हैं और mobile के campaign ने tablet और desktop को opt-out कर देंगे और same way tablet का अगर campaign है तो desktop और mobile पे ads नहीं होती ताकि आपस में clash ना करें तो इसलिए अब अगर आपको एक ही campaign बनाना है और उसमें बेड आजस्मेंट करनी है तो वो कैसे करें यह मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा तो अगर आपकी bit adjustment में minus 100% decrease by 100% लगा है तो इसका मतला उस particular device पे आपके ads show नहीं होगी और 900% लगा है तो जो आपकी base bit होती है उसको multiply किया जाता है वो increase हो जाती है by 900% से तो यह मेरा dummy account है यह तो मैं आपको दिखा रहता हूँ तो search campaign में चलते हैं तो यहां पर मैं search campaign के अंदर आ गया और यह मेरा ad group लेवल पर है तो यह मेरा यहां पर campaign level पर है और अगर मैं यहां पर particularly ad group पर क्लिक करता हूँ और मैं ad group के अंदर जाता हूँ और यहां पर क्लिक करता हूँ device तो यह मेरी ad group level लेवल पर बेटता है तो मैं आपको campaign level के बेट सिखाता हूँ पहले तो यहां पर option होता है pencil का अगर आप जहां पर click करोगे तो आपको यहां पर increase और decrease कर सकते हूँ तो अगर आपको लगता है कि आपको opt-out करना है यहां से तो आप इसको decrease by 100% कर सकते हूँ तो आप जब आप सेव करोगे तो आपकी ads है वो mobile पर चलना बिल्कुल बंद बचाएगी और जो भी bits रहेगी वो जो भी performance रहेगी वो सारी computer और tablet पर आएगी तो अगर मैंने यहां पर for example मैंने यहां पर campaign level पर minus 100% कर रखा है decrease by minus 100% तो इसका मतलब मैं चाहता हूँ कि मेरा जो campaign run करें केवल computer और tablet पर ही करें और मैंने ad group level पर mobile को let's suppose increase by 50% कर रखा है मतलब मैं ad group level पर चाहता हूँ कि मेरा जो ads है वो mobile पर चले तो जो higher version का हमेशा settings होती है वो implement होती है campaign higher level की तो यहां पर ad group की settings को नहीं लिया जाएगा तो यहां पर campaign की setting ही implement होगी तो अगर यहां पर यह blank होता और उसके बाद अगर ad group level पर 50% होती तो वह चीज़ वहां पर directly implement होती तो यह कुछ एक condition होती है और इसकी जो range रही कि मैं यहां पर बतायता हूँ minus 100% मतलब बिल्कुल opt-out और यहां पर 900% जो कि आपकी जो bits आपने यहां पर set कर रखी होगी चाहे वह आपकी particularly keyword level पर या फिर ad group level पर बीड़ है तो वह उसको उस particular percentage जो आपने यहां पर दे रखा होगा उससे वह बढ़ाए गटाएगा जो भी आप यहां पर दोगी तो इस वीडियो में इतना ही thank you thanks for watching झाल